ठंड बहुत ज़्यादा है, ढेर सारे सब्जेक्ट्स हैं, बोर्ड एग्जाम्स एकदम सर पर है और हमें समझ ही नहीं आ रहा हमारा टाइम पूरा पूरा दिन किधर निकल जा रहा है। प्रोडक्टिविटी के नाम पे ज़ीरो है, पूरे पूरे दिन दो या तीन पेजेस कवर कर, कर पाते हैं, जबकि हमारा टारगेट दो से तीन चैप्टर्स का होता है और एक ही सब्जेक्ट पे रह जाते हैं, बाकी सारे सब्जेक्ट्स तो हमारे कवर ही नहीं होते, टाइम बहुत ही लिमिटेड है। अगर ये सारी प्रॉब्लम्स आपकी भी हैं तो मेक श्योर करिए आज का वीडियो आप शुरुआत से लेकर अंत तक देखेंगे, क्योंकि बेटा इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर मैंने आपको क्लैरिटी दी है कि कैसे आपके हाथ में 10 घंटे ऐसे ही रखे हुए हैं, आप उसे रियलाइज नहीं कर पा रहे, आप उसे यूटिलाइज नहीं कर पा रहे। मेक श्योर करिए वीडियो को शुरुआत से लेकर अंत तक देखिएगा। इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से लगातार आपकी सलोन दी, आपकी saloni mam आपको chemistry की प्रिपरेशन करा रही है थ्रू टेन डेज चैलेंज। हमने पूरा chemistry का सिलेबस कंप्लीट किया है, आप चेकआउट कर सकते हैं टेन डेज चैलेंज की प्लेलिस्ट, जहां पर chemistry के सारे वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे along with the solution of the types of questions which are being asked. Do follow 10 days challenge. अगर वहां से भी आपको ऐसा लगता है कि नहीं, हमें क्वेश्चन पूछने की फ्रीडम चाहिए, हम कई चीज़ क्लियर नहीं कर पा रहे हैं, तो बेटा लगातार इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से हम आपको पेड बैचेस यानी कि class 24 एप्लीकेशन पर एक क्रैश कोर्स भी रन कर रहे हैं, जहां पर आपको पूरा सिलेबस कवर कराया जा रहा है बेटा मात्र पच्चीस सौ रुपये में। अगर आपको भी उसमें एनरोल करना है, क्योंकि देखो हम गारंटी ले रहे हैं पूरा सिलेबस कवर करेंगे, आपको भी पता है आप कैसे कवर कर रहे हो, कितना कवर कर पा रहे हो, नहीं हो पा रहा। एक टीचर्स के साथ चलोगे, लाइव सेशन रेगुलर अटेंड करोगे तो कवर हो भी जाएगा, ठीक है। जितना जल्दी करोगे उतना अच्छा है, क्योंकि एक एक करके एक एक चैप्टर खत्म होता जाएगा। आपको अगर ज्वाइन करना है तो class 24 Download कर लो और साथ ही साथ जो हेल्पलाइन नंबर वहाँ पर दिया है वहाँ पर कॉल कर लीजिए 8302972601। यहाँ पर कॉल करके इंक्वायर कर लीजिए what is the time table, at what time I can join, क्या क्या चीज़ें कवर होंगी, सारी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन आपको इस हेल्पलाइन नंबर पर मिल जाएगी। तो यहाँ से तो हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम आपको अपनी बेस्ट पॉसिबल, uh, सर्विस दें in the form of the best free video lectures that are available on YouTube और in the form of all the paid batches that we are running specially for you at the minimum cost price. But at the same time कहीं ना कहीं बेटा सेल्फ स्टडी BOARD EXAM में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसीलिए ये क्लैरिटी देने आ रही हूँ मैं इस वीडियो के अंदर। 10 आवर्स गारंटीड पर डे आप किस तरीके से निकालेंगे। आ जाइए समझते हैं हमारा होल सिनेरियो। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि हमें बोर्ड में 95 प्लस स्कोर करना है। अब सब्जेक्ट्स कितने हैं? सब्जेक्ट्स हैं हमारे पास तीन मेन सब्जेक्ट्स हैं। फिजिक्स के लिए एटलीस्ट दो घंटा चाहिए, chemistry के लिए दो घंटा चाहिए, इंग्लिश खैर वन घंटे में एडजस्ट कर सकता है पर डे, ठीक है। उसके बाद मैथ्स एंड बायो के लिए एटलीस्ट दो घंटे चाहिए, दोनों में से कोई एक ऑप्शन में ही होगा आपके पास। Hindi, PE, IP, CS जो भी है आपका, उसके लिए भी दो घंटा चाहिए। कुल मिलाकर दो दो चार पाँच छः सात आठ और इंग्लिश को नौ घंटा दे दो तो पूरे दिन में नौ घंटे पढ़ाई की मांग कर रहा है ये cbse BOARD EXAM 2024 के लिए, ठीक है बेटा।
अब ये दो घंटे पर सब्जेक्ट हर रोज निकालना है, लेकिन समझ ही नहीं आ रहा कैसे निकालना है। चैप्टर्स लिमिटेड है, सिलेबस रिड्यूस है, हर साल के बच्चों के कंपैरिजन में आपके पास जितना टास्क अलॉटेड है बच्चों कम है। बट यही मौके को अच्छे से यूटिलाइज कर लोगे तो अपने स्कोर को बहुत ही नेक्स्ट लेवल पे बूस्ट कर पाओगे। ये डिसिप्लिन और कंसिस्टेंसी आपको आपकी लाइफ में बहुत आगे लेकर जाएगी। देखिए आप कैसे कर सकते हैं। पहले समझना होगा कि टाइम टेबल ऐसा बहुत ही हार्ड एंड फास्ट नहीं होना चाहिए। आपका टाइम टेबल रियलिस्टिक होना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग कि यार अब मैं अचानक से सुबह उठना नहीं स्टार्ट कर सकता, तुम्हें भी पता है तुम पूरा दिन वेस्ट करोगे या दोपहर पूरा सो जाओगे अगर सुबह जल्दी उठ गए या रात को देर तक पढ़े हो तो। तो रियलिस्टिक टाइम टेबल होना ज़रूरी है। आपको पता है आप ये तीस दिन में एक्सपेरिमेंट करने के लिए तो नहीं बैठे हो, तो रियलिस्टिक बातें करते हैं। छः बजे उठ जाओ, चार बजे उठ जाओ, तीन बजे उठ जाओ या रात को चार बजे तक पढ़ो, ये सारी बातें मैं नहीं करूँगी। एकदम जो पूरा दिन एट अ स्ट्रेच आपके पास अवेलेबल है उसमें आप क्या कर सकते हो, उसमें भी दस घंटे निकाल सकते हो, ये बताने आई हूँ। आपको क्या करना है, अपने स्टडी टेबल के आगे पहले तो मार्क कर लो आपके स्टडी स्लॉट्स कौन कौन से अवेलेबल हैं। जो भी करना है आठ बजे से पहले कर लो। जो भी सुबह के नित्य क्रिया करते हो बच्चों, आठ बजे तक आपका निपट जाना चाहिए, जो कि बहुत आसान काम है निपटाना आपका आठ बजे तक। आठ से दस पहला टाइम स्लॉट ले लो दो घंटे का, ठीक है। फिर आप ले लीजिए टेन टू इलेवन का ब्रेक, कोई दिक्कत नहीं है। इस ब्रेक में आपने क्या किया, ब्रेकफास्ट कर लिया, मम्मी पापा से बातें कर ली, चहलकदमी इधर उधर थोड़ा मूवमेंट कर लिया, ठीक है। उसके बाद 11 से 1 ये आपका दूसरा टाइम स्लॉट है दो घंटे का, ठीक है। ये दूसरा टाइम स्लॉट है दो घंटे का, इसको लिख ही लो। 11 से 1 के बीच में अगर आप इधर उधर कहीं भी पाए गए, आपको खुद पे शर्म आनी चाहिए, गिल्ट फील होना चाहिए, क्योंकि आपको ब्रेक मिला है एक घंटे का और ये आपको यूटिलाइज करना था पढ़ाई के लिए, ठीक है। तो 11 से 1 आपका दो घंटा एकदम 100% डेडिकेटेड होना चाहिए स्टडीज के लिए। उसके बाद ले लो यार वन टू टू थर्टी का ब्रेक ले लो, हैव योर लंच, थोड़ा रेस्ट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ी देर टीवी देख लिया इट्स ओके, थोड़ी देर फोन चला लिया इट्स ओके। लेकिन थ्री टू फाइव बच्चों, तीन से पाँच के बीच में आपका थर्ड टाइम स्लॉट होगा जो अगेन दो घंटे का होगा। तीन से पांच के बीच में अगर आप सोते हुए पाए गए, आप टीवी देखते पाए गए, फोन स्क्रॉल पाए गए, अभी बता देना अपने भाइयों बहनों को सबको बता दो, ये लोग बहुत एक्सपर्ट होते हैं आपको ट्रैक करने में। जैसे ही आपको देखेंगे तीन से पाँच के बीच में आप ये कर रहे हो, फटाक से मम्मी को जाकर बोलेंगे, आपकी मम्मी आपको बिठा देंगे बेटा पढ़ने। थोड़ा सा रियलिस्टिक बनो, टारगेट अगर सेट किया तो उसे अचीव करने के लिए टाइम निकालना पड़ेगा, ये आपका टाइम टेबल होना ही चाहिए।
चौथा टाइम स्लॉट है आपका छः से आठ, यानी five to six again you have break. जाइए नीचे टहल कर आइए, ठंडी का मौसम है, थोड़ा आपका बॉडी वार्म अप भी होना चाहिए। फाइव टू सिक्स आप ये काम कर सकते हैं। आपके दोस्तों से पूछ लीजिए व्हाट इज़ द अपडेट, आप कहाँ तक पहुँचे, मेरे सैम्पल पेपर्स क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, आपको एक आइडिया लग जाएगा। सिक्स टू एट अगेन आपके पास फोर्थ टाइम स्लॉट है जहां पर आप पढ़ सकते हो, एंड एट टू नाइन फिर से ब्रेक दिया है जहां पर आप डिनर विनर कर सकते हो बेटा। Nine to eleven, again I am saying nine to eleven ये हो गया आपका फिफ्थ टाइम स्लॉट। मैंने आपको पांच टाइम स्लॉट दिए हैं एट अ स्ट्रेच दो दो घंटे बैठकर अपना काम खत्म करने के लिए। अब आप इसे खुद से डिवाइड करिए कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। सुबह अगर आपको नींद आ रही है, choose physics for the morning slot, correct. ये वाले स्लॉट में आप फिजिक्स को दे दीजिए। इलेवन टू वन आप chemistry को दे दीजिए बच्चों। थ्री टू फाइव आपका मैथ्स और बायो है, तो मैथ्स और बायो जिसका जो है वो ले लीजिए बेटा। सिक्स टू एट स्लॉट के अंदर आप चूज कर लिए I P C S, जिसका जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है वो दे दीजिए। लास्ट बचता है नाइन टू इलेवन का स्लॉट। यहाँ पर आप क्या करेंगे, या तो आप जो भी पढ़े पूरे दिन में वो रिवाइज कर लीजिए, ये एक काम कर सकते हो। दूसरा आप एक काम कर सकते हो, आप एक एक सब्जेक्ट का सैम्पल पेपर शेड्यूल कर दीजिए कि मुझे तीन घंटे का पेपर भाई दो घंटे में ख़त्म करना है, मैं सैम्पल पेपर गो थ्रू करूंगी। ये करना है आपको, वो भी राइटिंग में। और ये सैम्पल पेपर वाला टास्क अभी से ले लो ताकि आप तीस तारीख तक जनवरी के कई सारे पेपर सॉल्व करके एकदम बेहतरीन तरीके से एकदम ट्रैक पर आ चुके होगे बेटा। आपको मज़ा आने लगेगा, आपको लगेगा कि यार मेरा पूरा सिलेबस, पूरा सिलेबस मेरे हाथ में है, मेरे पास कितना एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम है। अगर मैं आठ घंटे सोता भी हूँ, सारी चीज़ें करता भी हूँ, सब चीज़ करते हुए भी आपके पास दस घंटा प्रतिदिन है। और दो दो घंटा अगर आप पर सब्जेक्ट निकालते हो, मान लो आपने फिजिक्स chemistry का कोई ऐसा चैप्टर उठाया जो दो घंटे में नहीं कवर हो रहा, तीन घंटे में कवर हो रहा है, ये नाइन टू इलेवन वाला स्लॉट है ना बेटा, ये नाइन टू इलेवन वाले स्लॉट में कवर कीजिए। एक घंटा जो chemistry का अगर एक सी पकड़ा है तो वो उठा लीजिए, फिजिक्स का रे ऑप्टिक्स या वेव ऑप्टिक्स पकड़ा है तो वो उठा लीजिए, या तो फिर आप इंग्लिश का कोई चैप्टर उठा लीजिए, और इससे भी पेट नहीं भर रहा तो एक सैम्पल पेपर chemistry का कर लीजिए। मैं बस इतना चाहती हूँ हर बच्चे के दिमाग में टाइम स्लॉट क्लियर होना चाहिए कि यार मैं कहाँ घूम रहा हूँ। आठ से दस तो मुझे पढ़ना था, ग्यारह से एक तो मुझे पढ़ना है, तीन से पाँच पढ़ना है, छः से आठ पढ़ना है। आई कैन नॉट अफोर्ड मस्ती out of these time slots.
क्योंकि आपको ऑलरेडी अलॉट किया गया है। आपकी रिफ्रेशमेंट का पूरा ध्यान रखा गया है इस टाइम टेबल में। और हमें जब पता है कि हमारा लक्ष्य 95 प्लस है तो हम इतना टाइम क्या नहीं निकाल सकते एक महीने के अंदर? ऑफ कोर्स निकाल सकते हैं बच्चों, नॉट अ टफ टास्क। अगर आपको लग रहा है मैम chemistry तो बिल्कुल नहीं आ रही, मैंने आपको प्रॉमिस किया था अब मैं टास्क देने आऊँगी आपको रेगुलर अगले 10 चैप्टर के लिए कि भाई आज डे 1 है, आज आप ये चैप्टर करो, उसमें ये ये टॉपिक कवर करो और 7 डेज 10 डेज चैलेंज का ये वीडियो लेक्चर देखो, ये क्वेश्चंस करो, ये क्वेश्चंस करो। वो अभी भी है मेरे दिमाग में, लिख के रखा है इससे प्रीवियस वाली स्लाइड में, लेकिन मुझे ऐसा लगा पहले प्रायोरिटी इस चीज़ को देनी चाहिए कि बेटा पहले टाइम टेबल फिक्स कर ले यार, पढ़ाई करना स्टार्ट कर ले बेटा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये नहीं फॉलो करोगे कैसे मैनेज करोगे 5 के 5 आपके सब्जेक्ट्स, ठीक है। एंड में बहुत ज़्यादा प्रेशर बिल्डअप होगा, वो मैं नहीं चाहती। मैं जानती हूँ सारे बच्चे बहुत समझदार हैं, अपने टाइम स्लॉट्स मार्क कर लीजिए, स्टडी टेबल के आगे लिख दीजिए मुझे इसी तरीके से पढ़ाई करनी है। आप रैंडमली यहाँ पर आवर्स चेंज कर सकते हैं कि मुझे कौन सा सब्जेक्ट किस टाइम पे फाता है। That is known as your realistic time table. ये 9 से 11 के बीच में ये भी डिसाइड कर लो कि कल मुझे फिजिक्स का, chemistry का, P E, I P, C S या फिर मैथ्स बायो का कौन सा चैप्टर कवर करना है। ये होता है स्ट्रेटेजाइज करना। इतनी क्लैरिटी होगी माइंड में तो बताओ पढ़ने नहीं बैठोगे, नहीं तो पढ़ने बैठोगे तो एक घंटा यही ढूंढते रह जाओगे, 4 बुक खोल ली, ठीक है, एक इसमें का क्वेश्चन टिक किया, एक इसमें का, एक इसमें का, एक कॉन्सेप्ट इधर से पढ़ा, पता चला अच्छा ओ एक चैप्टर में 4 घंटे लग गए, बंद किया, गायब। ये हो रहा है आपके साथ, मत करो ये सब, ठीक है। क्लैरिटी रखोगे, जब क्लैरिटी होती है कब कहाँ कैसे, तो बच्चा डेफिनेटली काम करता है और वो क्लैरिटी मैंने आपको दे दी है। बस लग जाइए और शुरू कर दीजिए बेटा। गर्मी सर्दी ठंडी मैटर नहीं करती है, हीटर लगा लीजिए, पढ़ना शुरू कर दीजिए, ठीक है। I hope that was enough for you and ये आपको मोटिवेट करने के लिए काफ़ी था। एंड बच्चा लोग, अगर इसी तरीके से आप चाहते हैं कि लगातार मैं आपको यहाँ पर आकर मोटिवेट करती रहूँ, स्ट्रैटेजीज देती रहूँ और आपको chemistry के लिए और अच्छे से ट्रेन करती रहूँ बेटा, तो इस फैमिली का हिस्सा ज़रूर बन जाइएगा। टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा, वहाँ पर लगातार कई सारे सैम्पल पेपर्स केवीएस संगठन के साथ साथ नवोदय विद्यालय के ऐसे सारे फ्री में सैम्पल पेपर्स हम आपको वहाँ पर भी अवेलेबल करा, करा रहे हैं। टेलीग्राम ज़रा ऊपर नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, मेरे हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे, every single thing you will get. And very important, इतने से भी काम नहीं हो रहा है तो फिक्स कर लो यार, जाके एनरोल कर लो class 24 पे जो क्रैश कोर्स चल रहा है cbse board exam का, मात्र 2500 में सारे सब्जेक्ट लाइव, डाउट, जो क्वेश्चन सॉल्व करना है वो, सैम्पल पेपर्स, आपके डेली टेस्ट भी हो रहे हैं, वीकली टेस्ट हो रहे हैं। सो आई डोंट थिंक कि इससे ज़्यादा असिस्टेंस की ज़रूरत है। अगर मेरे वर्ड्स काफ़ी हैं, go along with my words, अगर उससे भी नहीं हो रहा है Go with a strategic plan which we have plan for you. ठीक है, सो मुझे लगता है क्लैरिटी मिल गई है। So that was it for today's session. मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। बाय बच्चों, bye bye, take care, love you all.